राजनीति में वंशवाद या परिवारवाद उचित है या अनुचित? जय भारत दर्शक मित्रों, आप देख रहे हैं Star News Network और मैं रामजी दुबे। समस्या चिंतन के इस कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत करता हूँ। वंशवाद अथवा परिवारवाद हमारे देश में एक बहुत बड़ा राजनीतिक मुद्दा है। कभी-कभी तो इसी मुद्दे के चारों तरफ पूरा चुनाव घूमता नजर आता है। यह देखने में आता है कि डॉक्टर का लड़का वही माहौल पाकर डॉक्टर और अच्छा डॉक्टर बन जाता है। फिर राजनीति में रहने वाले परिवार के माहौल में उसी के अनुसार बच्चे का उसी क्षेत्र में जाना इतना विवाद का कारण तो नहीं है, और अगर होता है तो ये विवाद का कारण क्यों बन जाता है? जहां तक मैं समझता हूं कि विवाद परिवारवाद या वंशवाद का नहीं है, बल्कि अयोग्य वंश, अयोग्य परिवार के सदस्य को बलात् उस क्षेत्र में ले जाना है। संतान यदि योग्य है, काबिल है, तो किसी भी अपने मनपसंद क्षेत्र में अपना नाम रोशन कर सकती है, किंतु अयोग्य संतान को अपना उत्तराधिकारी बनाना, यह वह भी राजनीतिक, सामाजिक, प्रशासनिक क्षेत्र में, यह बात विचारणीय है। हमें यह कहने में संकोच नहीं है कि यदि वंश योग्य है, जैसे ज्योतिरादित्य सिंधिया जी, सचिन पायलट जी, तो इसे हम वंशवाद नहीं कर सकते। कुछ परिवार ऐसे होते हैं जो अपना जन्म सिद्ध अधिकार समझते हैं कि मेरे पिता, मेरी माता इस पद पर थी और हमारा ही उस पर पूर्ण अधिकार है। यह सर्वथा अनुचित और गलत है। जिसने देश को गलत रास्ते पर भटकाने का प्रयास किया, जिसने अपनी पूरी पार्टी को मिटा देने की स्थिति तक ले गया, हम उसके ऊपर ही पूर्ण रूपेण समर्पित हैं। आखिर इसका दोषी कौन है? क्या वह व्यक्ति या उसे चयनित करने वाला हो समाज? राष्ट्र हित में, समाज हित में जो व्यक्ति नहीं देख पाता है और ऐसे व्यक्ति, ऐसे नेता को विशेष रूप से समर्पण देता है, जातिवाद के आधार पे या वंशवाद के आधार पे, तो वही वंशवाद या परिवारवाद हो जाता है और वही भावना देश एवं समाज के हित के लिए घातक हो जाती है। देश में योग्य और क्षमतावान व्यक्ति की कमी नहीं है, किंतु कुछ स्वार्थी लोग अपने निजी हितों के लिए अपने जमीर को मारकर वफादारी का परिचय देते हैं। शासन, प्रशासन या राजनीति में योग्यता अनुसार चयन होना चाहिए। अयोग्य होने पर भी यदि हम उसके हाथ में बागडोर देते हैं तो वो होता है वंशवाद या परिवारवाद।
और वो दोषी नहीं होता, बल्कि दोषी उससे भी ज़्यादा चयनित करने वाले होते हैं। हमें आश्चर्य है कि आचार्य प्रमोद कृष्णम जैसा व्यक्ति जो संत के भी चोले में है, वो कहते हैं कि श्री राजीव गांधी जी हमारे दूल्हा हैं। जो उन्हें पसंद करे वो पार्टी में रहे और ना पसंद करे तो पार्टी को छोड़ दे। अब आचार्य जी को किस चीज़ की लालच है? सचिव वैद्य गुरु तीन जो प्रिय बोलई भय आस। अब उन्हें किस चीज़ का भय है जो ऐसा स्टेटमेंट दे रहे हैं? निष्कर्ष यह है कि यदि वंश योग्य है, परिवार के सदस्य योग्य हैं, तो उन्हें वंशवाद या परिवारवाद कहना अनुचित होगा। किंतु यदि वंश परंपरा पर सदस्य को, अयोग्य सदस्य को परिवार या समाज, पार्टी या राष्ट्र की बागडोर उनके हाथ में देते हैं, तो वह वंशवाद या परिवारवाद होगा और ही बहुत ही घातक सिद्ध होगा। इसके दोषी होंगे आचार्य प्रमोद कृष्णम जैसे वक्ता और चयनकर्ता। पुनः समस्या और चिंतन के अगले प्रोग्राम में आपसे मुलाकात होगी। आप देखते रहें Star News Network. जय भारत।